नारियल का होलसेल बिजनेस कैसे शुरू करें? कच्चे नारियल का बिजनेस या पके हुए नारियल का बिजनेस आप आसानी से शुरू कर सकते हैं नारियल पानी का भी बिजनेस शुरू करके अच्छा खासा मुनाफ़ा आप कमा सकते हैं आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि कैसे आप नारियल का business शुरू कर सकते हैं अगर आप नारियल का wholesale business शुरू करना चाहते हैं और आपको समझ नहीं आ रहा है कि नारियल कहां से खरीदें तो आज का ये वीडियो अंतक जरूर देखें इस वीडियो में हमने ये सब कवर किया है। वीडियो में आगे पढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को क्लिक करना ना भूलें। कितनी जगा की आविशकता होगी? नारियल का होलसेल बिजनेस हो या कोई और बिजनेस? सबसे पहले उसे शुरू करने के लिए जगा की ज़रूरत तो होती ही है। इस बिजनेस को शुरू करने के लिए आपको लगबग 200-300 स्कॉार फीट जगा की ज़रूरत होगी। इन्वेस्मेंट कितना होगा? इस बिजनेस के लिए आपको शुरुआत में 5-10 लाग का इन्वेस्मेंट करना पड़ सकता है। आप चाहें तो इन्वेस्मेंट अपने मतापिक कम या ज्यादा भी कर सकते हैं। मुनाफ़ा कितना होगा इस काम में मुनाफ़ा मेहनत पर निर्भर करता है फिर भी एक अनुमान लगाया जाए तो आप महीने में 35 से 40,000 रुपे कमा ही लेंगे जैसे कि यहाँ पर नारियल 5 रुपे पीस के मिल जाएंगे इसमें अगर आपका किराया भी लगता है या पिर कहीं पर आप ये ले जाते हैं तो वो 10 रुपे का नारियल पढ़ता है इस काम में बहुत अच्छी कमाई है नारियल की बाजार में बहुत ज्यादा डिमार्ड है और ये गर्मी में बहुत अच्छा होता है आप रेटेल दुकानों को 30 रुपे का नारियल दे सकते हैं और आपको इसमें 20 रुपे का फायदा होगा आपने देखा होगा कि वो भी अपना नारियल 40 से 50 रुपे कर देते हैं तो अगर आप दुकानदार को 30 का भी नारियल दे देते हैं तो उन्हें भी 10 या 20 का फाइदा होगा तो आज हमारे इस वीडियो में हमने आपको नारियल के बिजनस की जानकारी थी अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर करें और ऐसे और बिजनस आइडियास के लिए हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं ओके क्रेडिट बिजनस ओके है